हे एवरीवन, तो जून का महीना है और गर्मी इतनी ज़्यादा पड़ रही है, तो ऐसे में हमें चाहिए कुछ ऐसा ड्रिंक जो कि हमें एकदम रिफ़्रेश भी रखे और साथ में हमें लू से भी बचाए। बाहर इतनी गर्म हवाएँ चल रही हैं कि ऐसे में लगता है कि इस हवाओं से लू से कैसे बचा जाए, तो उसके लिए ही आज मैं आपके साथ एक ड्रिंक शेयर कर रही हूँ, जिसे अगर आपने गर्मी में पी लिया तो एकदम आप पूरे दिन रिफ़्रेशिंग फील करेंगे और साथ में आपको लू से भी बचाएगा। तो इसके लिए ही मैंने यहाँ पर ले लिए हैं कच्चे आम। तो यहाँ पर जो कि कच्चे आम आजकल मार्केट में आ रहे हैं, तो इस तरीके के मैंने कच्चे आम लिए हैं। तो यहाँ पर इसको दबा के देख लें, मतलब जो है ना ये बिल्कुल भी दबने में बिल्कुल सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, बिल्कुल हार्ड होने चाहिए। तो इस तरीके से मैंने तीन आम यहाँ पर लिए हैं, जिसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। और अच्छे से वॉश करने के बाद यहाँ पर हम इसमें डाल देंगे पानी। तो यहाँ पर हमें इसे बॉईल करना है, तो उसके लिए यहाँ पर मैं इसे डाल दूँगी एक गिलास पानी और एक गिलास पानी में आसानी से ये बॉईल हो जाएंगे। तो यहाँ पर हम लगा देंगे कुकर का ढक्कन और अब इसको रख देंगे उबलने के लिए। तो उबलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, सिर्फ दो सीटी हमें यहाँ पर लगानी है। तो यहाँ पर मैं गैस ऑन करके इसको रख दूँगी और लगभग दो सीटी आने तक हम इंतज़ार करेंगे, वेट करेंगे और उसके बाद हम इसका एक ड्रिंक बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हम दो सीटी आने देते हैं, जब तक हम और काम कर लेते हैं, तो जब तक यहाँ पर हमारा जो है ये बॉयल हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो है सीटी आ चुकी है। तो ये जैसे ही दूसरी सीटी आएगी मैं यहाँ पर बंद कर दूँगी और इस तरीके से इसको बंद रखने देंगे। और जैसे ही इसकी गैस निकल जाएगी तो यहाँ पर हम इसका कुकर का ढक्कन को हटा लेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारी कैरी है, कच्चे आम है, कितने अच्छे से बॉईल हो गए हैं। तो यहाँ पर मैं इस तरीके से इसको एक प्लेट में निकाल लूँगी। तो यहाँ पर पानी का हमें कोई ज़्यादा यूज़ नहीं है, सिर्फ हमें ये चाहिए। तो इसके लिए मैं यहाँ पर कच्चे आम के प्लेट में रख लूँगी, क्योंकि अभी गर्म है तो अभी हम इसका छिलका नहीं हटा सकते। तो अभी हम वेट करेंगे इसके ठंडे होने का और जैसे ये ठंडा हो जाएगा तो यहाँ पर हम इसका छिलका हटाएंगे। तो यहाँ पर ये ठंडा हो गया है, तो अब इसका हम छिलका इजीली हटा पाएंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से हम इसका जो वो है ना, इस तरीके से इसका पल्प गूदा जो भी है वो निकालना है। तो गुठली को अलग करना है और छिलके में भी देखिए यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आपका होगा पल्प, तो वो भी हम यहाँ पर निकाल लेंगे। और इसी तरीके से छिलके में से निकालेंगे और इसी तरीके से गुठली में। तो यहाँ पर अभी मार्केट में मतलब ज़्यादा गुठली वाला आम नहीं आ रहा है, तो जाली मतलब जैसी पड़ जाती है तो थोड़ा सा हार्ड हो जाता है। तो यहाँ पर थोड़ी बहुत ही गुठली थी तो काफ़ी ज़्यादा इस तरीके से पल्प यहाँ पर निकल कर आ गया था। तो इसी तरीके से एक चम्मच की मदद से मैं यहाँ पर छिलकों में से भी निकाल लूँगी, क्योंकि यहाँ पर छिलकों में भी काफ़ी सारा पल्प है। तो उसके बाद यहाँ पर देखिए मैंने प्लेट में इसको निकाल लिया है। अब पल्प तो रेडी है। तो अब हमें इसे क्या करना है, एक मिक्सर ग्राइंडर लेंगे और सिंपल इसमें इसको हम डाल देंगे, क्योंकि यहाँ पर अभी हम इसको ग्राइंड करना है। तो उसके लिए हम यहाँ पर इसमें डाल देंगे और बाकी चीज़ें हम इसमें मतलब डालेंगे, सिर्फ दो चार चीज़ें ही डलती, ज़्यादा नहीं डालेंगे। सिर्फ पुदीना डालेंगे जो कि हमें गर्मी में एकदम रिफ़्रेश रखेगी और बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होते हैं पुदीना के, वो आपको पता ही होगा। उसके बाद चीनी डाल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने चीनी डाली है वन फोर्थ कप।
तो चीनी डालने के बाद दो से चार काली मिर्च डाल लेंगे, जिससे कि बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और यहाँ पर अच्छे से इसको ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल अच्छे से मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है और यहाँ पर देखिए इस तरीके का पल्प बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। तो अब यहाँ पर हम इसको निकाल लेंगे एक बाउल में। तो यहाँ पर एक बाउल में निकाल के ही हमारी यहाँ पर ड्रिंक बिल्कुल अच्छे से तैयार हो जाएगी। बस इसमें ऐड क्या करना है हमें पानी। तो एकदम फ्रिज का हमें एकदम चिल्ड ठंडा पानी लेना है और वो यहाँ पर डालना है। तो मैंने दो से तीन गिलास यहाँ पर डाला था पानी और उसके बाद यहाँ पर ये बहुत ही अच्छे से जो हमारा ड्रिंक है वो बनकर तैयार हो जाएगा। तो कुछ जगह पे मतलब इससे जो ड्रिंक को aam panna कहा जाता है, जो कि गर्मी में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, लू से बचाता है और साथ में ये पुदीना और इसका कॉम्बो से तो मतलब बिल्कुल आप पूरा दिन एकदम रिफ़्रेश फील करेंगे। यहाँ पर साथ में ही हम डाल देंगे थोड़ा सा भुने हुए जीरे का पाउडर, जिससे एक बहुत ही अच्छा फ्लेवर ऐड हो जाएगा aam panna में। साथ में ही डाल देंगे काला नमक और अच्छे से डालकर मिक्स कर देंगे। यहाँ पर एकदम बढ़िया ड्रिंक बनकर बिल्कुल तैयार है। तो इस तरीके से आप दो तीन दिन तक इसको फ्रिज में रखकर आराम से पी सकते हैं। तो इस तरीके बना के रख लीजिए। और उसके बाद यहाँ पर हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक और लाल मिर्च। तो इसका मैं क्या करने वाली हूँ वो भी आगे दिखाती हूँ। तो इसको मैं साइड में कर लूँगी थोड़ा नमक और लाल मिर्च डालकर। उसके बाद मैंने यहाँ पर सर्विंग ग्लास ले लिए हैं जिसमें कि अपना हम इस ड्रिंक को सर्व करेंगे। तो उससे पहले हम यहाँ पर लिया है लेमन और अच्छे से हमें पूरे कॉर्नर पर ग्लास के लेमन को लगा लेना है। फिर उसके बाद यहाँ पर जो हमने बनाकर तैयार किया है ना, आप लोग सोच रहे हो उसका क्या करूँगी, तो उसे मैं इस तरीके से डिप करके ना ग्लास को अच्छे से मतलब चारों साइड अच्छे से इसको लगा लूँगी, जिससे जो ग्लास है ना वो देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। जैसे आपके कोई आ रहा है गेस्ट वगैरह तो आप उसको उनको ये ड्रिंक गर्मी में सर्व करेंगे ना तो वो भी खुश हो जाएंगे। मतलब बाहर से कोई गर्मी में आता है और आप इस तरीके कुछ रिफ़्रेशिंग पिला देंगे ना तो सच में उनको बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। तो आप इस तरीके से फ्रिज में बना के रख लीजिए और बच्चे या बड़े जब भी बाहर से आते हैं तो मतलब बाहर बहुत ज़्यादा लू है तो आते ही आप उनको इस तरीके का ड्रिंक बनाकर दे सकते हैं। तो आप ज़्यादा भी बनाकर रख सकते हैं जिससे कि आपको दो तीन दिन आराम से चल जाएगा। तो यहाँ पर मैंने इसको ग्लास में सर्व कर लिया है। हम डाल देंगे आइस क्यूब्स जिससे कि एकदम चिल्ड हो जाएगा। और उसके बाद बस गार्निशिंग के लिए मैंने यहाँ पर डाल दिया है पुदीना पत्ती, जिसे देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं और पीने में तो बस क्या ही बताऊँ, बहुत ही अच्छा बना था। तो बहुत ही बेस्ट ड्रिंक है गर्मी में बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सभी के लिए बेस्ट ड्रिंक है। तो अक्सर हमारे पति जो है लोग काम पे जाते हैं या बच्चे, तो आप उनको इसे ज़रूर पिलाएं, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है और साथ में रिफ़्रेशिंग भी फील करेंगे। तो एक बार ज़रूर बनाएं मेरे कहने पर। और मेरी वीडियो आपको थोड़ी सी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और ऐसी ही अच्छी अच्छी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करती जाऊंगी। आप जिसको वीडियो को देखना मत भूलिएगा और बताइएगा आपको नेक्स्ट रेसिपी कौन सी देखते मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय बाय।